ये फ्लाइट के अंदर हंगामा देखने के बाद आपको जरूर हैरानी होई होगी क्योंकि ऐसा पहली बार हुआ है कि कोई यातरी ऐसा परताफ करे हाँ कभी कबार ऐसी खबरे जरूर आ जाती है जिन पर यकीन करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है कई बार फ्लाइट में हंगामा देखने को मिला जब ऐसी खबरे आती है तो बड़ी हैरानी होती है ऐसी हैरानी भरी खबर अब एक सामने आई है जिसे देखकर आपके होश उड़ जाएंगे जिसमें एक यातरी दोड कर आता है और पाइलेट को धपन मार देता है जिसके बाद फ्लाइट में हंगामा मच जाता है अब ये विवाद क्यों हुआ और यातरी ने ऐसा क्यों किया ये सब आपको बताएंगे लेकिन उससे पहले देखे फ्लाइट के अंदर का ये वीडियो ये था घटना का वीडियो जिसमें पाइलेट कुछ एलान करता है और यातरी उसकी ओर जाकर सीधा थपड़ जड़तेता है दरसल इंडिगो की फ्लाइट में पाइलेट के साथ एक यातरी ने उस समय मार पीट कर दी जब वो उडान में देरी का एलान कर रहा था इस घटना का वीडियो सोशल मीडिया परतेजी से वाइरल हो रहा है और अब ये वीडियो लाखों लोग देख चुके हैं वीडियो में दिखाई दे रहा है कि पाइलेट यात्रियों के सामने कुछ अनौंसमेंट कर रहा है तब ही पीछे से पीले रंकी हुड़ी पहना एक एक शक्स जल्दी में आता है और एकदम से पाइलेट को थपड मारतेता है इसके बाद एक एरोस्टेस कहती है कि आपने जो किया वो गलत है एरोस्टेस रोने भी लगती है और कहती है कि आप ऐसा नहीं कर सकते है इस बात को सुनकर वैशक्स फिर से कहता है कि हम कितनी देड से बैटे हैं तो महीं आसपास के बैठे लोग भी आवाज उठाते हैं बता दें कि ये घटनार अविवार शाम 7 बजी की है फ्लाइट सिक्सी 2175 डिली से गोवा जाने के लिए तैयार थी आरूपी की पहचान साहिल कटारिया की रूप में हुई है यातरी को विमान से उतार कर सीधा पुलिस के हवाले कर दिया है घटना को लेकर पुलिस F.I.R. भी दर्च कर चुकी है पाइलेट का नाम अनुप कुमार बताय जा रहा है उन्होंने कटारिया के खिलाफ शिकायत दर्च कर आई पुलिस मामले की जांच कर रही है इस वीडियो को सोशल मीडिया प्लेट अभी के लिए फ्लाल इतना ही खबरों में बने रहने के लिए देखते रही है वन इंडिया हिंदी